Hello everyone, welcome to GYANSTHALI classes. So guys, आज के इस वीडियो में मैं बात करने वाली हूँ SET एग्जामिनेशन की, और ये जो नोटिफिकेशन है ये आसाम SET के बारे में है। सो अगर आप आसाम SET का एग्ज़ाम देना चाहते हैं तो आप इस एग्ज़ाम को दे सकते हैं। अब आपको क्या करना होगा, आपको जाना होगा इस वेबसाइट पे। इस वेबसाइट का नाम है SLET। तो यहाँ पर SLET एनी रीजन, और ये STATE LEVEL ELIGIBILITY TEST है। ये इसका लिंक है जो आप यहाँ पे देख सकते हैं। गाइज, मैं आपको यार आज की वीडियो में देने वाली हूँ एक बहुत ही अच्छा बोनस पॉइंट जो आपके बहुत काम आएगा, क्योंकि बहुत सारे लोग नहीं जानते हैं कि SET और NET में क्या डिफरेंस है। तो NET नेशनल लेवल का एग्जाम है और SET जो होता है हर स्टेट का अपना अलग-अलग होता है। तो अगर आपको आसाम में असिस्टेंट प्रोफेसर बनना है तो आप इसको दे सकते हैं। इसको बोलते हैं STATE LEVEL ELIGIBILITY TEST, और ये होगा आपका STATE LEVEL का। सो गाइज, आपके साथ मैं शेयर करने वाली हूँ इस नोटिस के बारे में। इसमें लिखा हुआ है कि यहाँ पर जो इसका लास्ट डेट है ये है यहाँ पर 8/1/2024, यानी कि 8 जन तक आप इसके फॉर्म्स को भर सकते हैं और 12 जनवरी तक इसकी जो फीस है वो आप सबमिट कर सकते हैं। तो SET का ये नोटिफिकेशन है, इस जो रिलीज हुआ था 21/11/2023 को, और अभी इसका लास्ट डेट बाकी है। इसका जो एग्जामिनेशन डेट है वो आ गया है। एक इसका जो एग्जामिनेशन है वो सेवनटीन्थ जनवरी को होगा, संडे को। अगर अभी भी आपको इसका फॉर्म भरना है तो अभी भी आप भर सकते हैं, क्योंकि इसका लास्ट डेट अभी भी नहीं गया है। तो ये इसका हो गया कि कब होगा और इसकी डेट। गाइज, मैं आपके साथ जो एक बोनस पॉइंट शेयर करने वाली हूँ वो बहुत ही ज़रूरी है कि बहुत सारी ऐसी स्टेट हैं जो SET का एग्ज़ाम कंडक्ट करती हैं, जैसे आंध्र प्रदेश, आसाम, बिहार, छत्तीसगढ़, गोवा, गुजरात, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, जम्मू एंड कश्मीर, झारखंड, केरला, कर्नाटका, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, उड़ीसा, पंजाब, राजस्थान, तमिलनाडु, तेलंगाना, उत्तराखंड एंड वेस्ट बंगाल। ये सारी state national level, state level पे अपने यहाँ SET का एग्ज़ाम कंडक्ट करती हैं। तो these are states conducting SET examination. इसके अलावा जिन स्टेट में SET का एग्ज़ाम कंडक्ट नहीं होता है, जैसे हम एग्जाम्पल ले सकते हैं यूपी में किसी भी तरीके का, उत्तर प्रदेश में SET का एग्ज़ाम नहीं होता है, तो वहाँ पर नेशनल लेवल का जो आप NET देते हैं उसी को वैल्यू दी जाती है।